आज मन बड़ा ही खुश है, मेरा मन खुशी से गाए, ये रास्ता जल्दी से अब कट जाए, मैं चलूं जरा जल्दी से, मुझे जाना है बड़ी दूर। शान्ति खुशी से गीत गुनगुनाते हुए पुष्पा के घर की ओर जा रही है। रास्ता बड़ा ही लंबा है, अकेले रास्ता तय करना बड़ा मुश्किल हो रहा है। मैं पुष्पा के गांव में तो पहुंच गई। हे भगवान, यहाँ तो कोई बैलगाड़ी भी नहीं दिख रही। शकुंतला बहन को साथ ले आती तो अच्छा होता, परंतु उनके घुटनों में तो बड़ा दर्द है, उनसे कहाँ चला जाता है इतनी दूर पैदल। मैं कुछ देर यहाँ छाया में विश्राम कर लेती हूँ। अरे कोई नहीं दिख रहा यहाँ तो। अब मुझे चलना होगा, ज़्यादा देर नहीं रुक सकती मैं। मैं जल्दी जल्दी जाती हूँ, मेरी पुष्पा राह देख रही होगी। इधर पुष्पा की सास नंदनी बहू अब तक नहीं आई फूल लेकर। हे प्रभु, आपका बहुत ही ज़्यादा धन्यवाद मेरे घर में इतनी खुशियाँ देने के लिए। छबीली बहू, अरे ओ छबीली बहू, मोतीचूर के लड्डू ना रखे तूने मंदिर में, कहाँ है तो? हे प्रभु, क्या करूँ मैं। इधर छबीली अपने कमरे में खड़ी है। अरे लगता है माँ जी मुझे बुला रही हैं। हाँ हाँ बुला तो रही हूँ, तू सुनेगी तो। अरे वो मोतीचूर के लड्डू ना रखे क्या तूने मंदिर में? हे भगवान, मैं तो भूल ही गई माँ जी। ये रहे मोतीचूर के लड्डू, मैं इन्हें अभी मंदिर में रख देती हूँ। माँ जी मोतीचूर के चार ही लड्डू क्यों लाए? मुझे तो ढेर सारे लड्डू चाहिए थे। मेरा मतलब है पूजा के लिए ढेर सारे लड्डू लाने थे। हे प्रभु, आप तो अच्छे से जानते हैं कि मैंने ये शादी झूठ बोल कर की है कि मैं बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी हूँ, परंतु मैं तो एक अनपढ़ लड़की हूँ। हे प्रभु, क्या होगा जब मेरे ससुराल वालों को सच पता चलेगा? छबीली बहू, क्या बड़बड़ा रही हो मन ही मन? मैं एक बार तुम्हारी चमेली काकी के घर जा रही हूँ, बंटू का ख्याल रखना। अरे क्या हुआ बंटू, क्या हुआ, क्यों रो रही हो तुम? Dadi maa घर से बाहर निकली नहीं कि इसने रोना शुरू कर दिया। चुप हो जा प्यारे बंटू, चुप हो जा प्यारे बंटू। छबीली, अरे ओ छबीली बहन, जरा आना तो सही, यह बंटू तो रोए जा रहा है। हे भगवान, मैं कैसे संभालूं इसे? अरे आप चिंता ना करें पुष्पा बहन, इसकी चाची है ना इसे संभालने के लिए। आजा मेरे पास आ बंटू, लाइए आप मुझे दे दीजिए, यह मेरे पास आकर चुप हो जाता है। हाँ हाँ, यह लो छबीली बहन, तुम ही संभालो इसे। हे भगवान, यह तो मुझे परेशान कर देता है, रो रो कर कितना रोता है यह। चुप हो जा बंटू, रोती नहीं है। चुप हो जा बंटू, रोती नहीं है, तू सो जा जल्दी से जल्दी से सो जा। ला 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 ला। तुम चुप हो जाओ बंटू, फिर तुम्हें ढेर सारे मोतीचूर के लड्डू खाने को मिलेंगे। <laughs> मुझे भी मोतीचूर के लड्डू खाना बड़ा पसंद है। खैर, अभी तो मैं नहीं खा सकती, देखकर ही खुश हो जाती हूँ। अरे ओ छबीली बहू, लड्डू पर ही राल टपकाती रहेगी क्या? लाज नहीं आती तुझे? हे भगवान, पूजा के लड्डू हैं, कुछ तो शर्म करो, खाने के लिए जब से ललचाए जा रही हो। कैसे समझाऊं मैं इस छबीली को? बड़ी पागल है। क्षमा कीजिए माँ जी, क्षमा कीजिए। मैं तो बंटू को लड्डू दिखाकर चुप करवा रही थी, यह रो रहा था बड़ा। यह लीजिए, आप संभाल लीजिए, आपके पास आकर ये बड़ा ही खुश होता है। हाँ हाँ ला मेरा बंटू मुझे दे। चुप हो जा प्यारे बंटू, तेरी नानी आएगी। ला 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 ला। देखा, मेरी गोद में आते ही कैसे चुप हो गया। तुम्हें तो इसे संभालना नहीं आता। हाँ हाँ सासू माँ, आप सही कह रही हैं। अब मैं जाकर जल्दी से घर के बाकी के काम निपटा लेती हूँ। मैं भी जाकर देखती हूँ कि पूजा की तैयारी कैसी हुई है। अरे वाह, छबीली ने अकेले सारा काम कितने अच्छे से कर लिया है। हे प्रभु, मुझे आशीर्वाद दीजिए। इधर नंदनी वन में फूल तोड़ने के लिए आई हैं। मैंने ढेर सारे फूल तो तोड़ लिए हैं, अब मुझे घर जाना चाहिए। अरे नहीं नहीं, यहाँ तो सफ़ेद रंग के बड़े ही सुंदर फूल हैं। मैं ये सफ़ेद रंग के फूल भी तोड़ूंगी। कितने सुंदर हैं ये फूल। रंग बिरंगे फूलों से पूजा करेंगे हम प्रभु की। प्रभु भी बड़े खुश हो जाएंगे। ऐसा कहकर नंदनी डाली से एक फूल तोड़ लेती है। कितना सुंदर है यह फूल, कितनी सुंदर सुगंध आ रही है। अब मैं ये बाकी के सफ़ेद फूल भी तोड़ के अपनी टोकरी में रख लेती हूँ। कितने सुंदर हैं ये प्यारे प्यारे फूल। एक फूल और बचा है इस डाल पर, इसे भी तोड़ लेती हूँ। मैं जल्दी से यह प्यारा सफ़ेद फूल अपनी टोकरी में रख लूँ, मुझे बहुत देर हो रही है। ज़्यादा समय ना है मेरे पास, वैसे भी मैं बहुत दूर जंगल में निकल आई हूँ, वापस घर जाने में बहुत समय लगेगा। मुझे जल्दी से यह फूल भी अपनी टोकरी में रख लेना चाहिए। अरे ऐसा लगता है सामने से शांति काकी आ रही हैं। मैं जरा नज़दीक जाकर देखती हूँ। अरे ये तो मेरी शांति काकी ही है। हे प्रभु, मेरी प्यारी नंदनी यहाँ जंगल में क्या कर रही है? अरे नंदनी, तुम यहाँ कैसे, क्या कर रही हो? काकी मैं फूल लेने आई थी। अरे मेरी प्यारी नंदनी, काकी जी आपको देखकर तो मेरा मन खुश हो गया। ऐसा कहकर नंदनी शांति काकी से गले मिलती है। मेरी प्यारी नंदनी, कब से आंखें तरस रही थी मेरी तो तुम दोनों को देखने के लिए। चलो अब मैं जल्दी से तुम्हारी मदद कर देती हूँ फूल तोड़ने में। नाना शांति काकी, फूलों की टोकरी तो भर चुकी है। हाँ हाँ तो जल्दी करो, अब हम घर चलते हैं।
हाँ हाँ शांति काकी, मैं जल्दी से फूलों की टोकरी उठा लेती हूँ। सब लोग हमारी ही राह देख रहे होंगे, हमें जल्दी जल्दी जाना चाहिए। कितना अच्छा लग रहा है, आप आ गई। हाँ हाँ मुझे भी बहुत खुशी हुई यहाँ आकर। अरे बहुत तेज हवाएं चल रही है काकी जी, फूल तो उड़ रहे हैं। हे प्रभु, मैं क्या करूँ? अरे हाँ, हवा तो अच्छी चल रही है। अब जरा जल्दी जल्दी चलती हूँ, मेरे तो पैर ही दुखने लग गए। माँ जी, शांति काकी आ गई हैं। अरे समधन जी आ गई, यह तो बड़ी खुशी की बात है। मैं ये फूलों की टोकरी यहाँ रख देती हूँ। जब मैं फूल तोड़ रही थी तो शांति काकी मुझे वही जंगल में दिखाई दी गई और मैं उन्हें अपने साथ ही ले आई। यह तो तुमने बहुत ही अच्छा किया, हम तो कब से राह देख रहे हैं तुम्हारी। कैसे हैं समधन जी आप? अरे हमारा पंटू कैसा है? अरे पुष्पा दिखाई नहीं दे रही समधन जी। मैं प्रभु का आशीर्वाद ले लूं। हे प्रभु, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइए शांति काकी, आपका झोला मैं एक तरफ रख देती हूँ। अरे छबीली बहन, पुष्पा बहन, शांति काकी आ गई हैं। अरे शांति काकी आ गई, पुष्पा बहन, मैं जल्दी से दौड़ कर जाती हूँ। प्रणाम शांति काकी, कैसी हैं आप? अरे छबीली, कैसी हो तुम? मैं तो ठीक हूँ। शांति काकी, सुनहरी बहन, विमला भाभी, सुषमा भाभी सब ठीक तो है ना? मुझे बड़ी याद आती है आप सबकी। अरे हम सब भी तुम्हें बड़ा याद करते हैं छबीली। अरे छबीली तो बड़ा बदल गई है समधन जी, बड़ी ही गुणी और मेहनती हो गई है। शांति काकी, यह लीजिए कुएं का ठंडा ठंडा पानी। नाना नंदनी, प्रभु की पूजा होने से पहले मैं अन्न जल ग्रहण ना करूंगी। अरे समधन जी, पानी तो पी लीजिए, पानी से कुछ नहीं होता। नाना समधन जी, मैंने मन्नत मांगी थी। अरे फिर तो जल्दी से पूजा की तैयारी करो, जल्दी आओ पुष्पा, छबीली, नंदनी, जल्दी करो। कमल और मदन तो खेत में ही रुकेंगे।
प्रणाम माँ जी, कैसी हैं आप? रास्ते में कोई कठिनाई तो ना हुई आपको?
अरे कठिनाई तो कैसे ना हुई होगी।
हाँ हाँ, वो तो मैं जानता हूँ, कोई बैलगाड़ी भी नहीं आती इस गांव की ओर।
मैं जल्दी से दिया जला देती हूँ। हे प्रभु, सबका भला करना। मैं प्रभु को भोग लगा देती हूँ। हे प्रभु, हमें आशीर्वाद दीजिए, हमारे घर में सुख शांति और खुशियाँ इसी तरह बनी रहें। सारे प्रभु का भजन गाओ, गाओ मिलके प्रभु की आरती। सारे मिलके प्रभु का भजन गाओ, सारे मिलके पूजा करो। आओ रे आओ, गाओ रे गाओ, प्रभु की पूजा करो।
सब लोग मिलकर प्रभु की पूजा कर रहे हैं। खुशियों का दिन आया, मन कितना है हर्षाया। सब हमें खुश हैं आपकी दया से, प्रभु हमें आशीर्वाद दो। ही प्यारे प्रभु हम पर अपनी कृपा बनाए रखना, अपनी कृपा बनाए रखना। हे प्रभु, आप हम सबको आशीर्वाद दीजिए, सबके जीवन में खुशियाँ आए, सब हमेशा खुशहाल रहें। सब लोग बारी बारी प्रभु के सामने शीश झुकाते हैं और भगवान का आशीर्वाद लेते हैं। दोस्तों, विमला अपनी माँ के घर गई हुई है। वहाँ क्या हो रहा है और क्या चल रहा है प्यारी जूली के घर, यह सब जानने के लिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारा चैनल और देखते रहिए Vimla ki kahaniyan. तो जल्दी ही मिलते हैं विमला की अगली कहानी के साथ।